हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का इस ब्रांड न्यू video में। तो chirag ki roshni mai जो सीरीज़ है उसमें आज हम बात करने वाले हैं hulkbuster के बारे में। hulkbuster को काफ़ी बफ अप किया गया है, काफ़ी इसमें चेंजेस आ रहे हैं। तो इस video में कोशिश करूंगा मैं आपको सब चेंजेस डिटेल में थोड़ा बताने की कोशिश करूंगा। तो अगर आप एज ए अटैकर hulkbuster को लेके जाते हैं तो इसके ऊपर जायंट बस्टर एक बफ चलता है। ये बेसिकली करता क्या है, इसकी अटैक का डैमेज थोड़ा बढ़ा देता है अपोनेंट के साइज़ के अकॉर्डिंग, यानी कि अगर एक्स्ट्रा साइज़ जो है अपोनेंट लार्ज साइज़ का है तो उसका डैमेज hulkbuster का थोड़ा इंक्रीज़ हो जाएगा। और अगर आपको ये डिफेंस में कहीं मिलता है तो इसके ऊपर एक दूसरा डिबफ चलेगा, वो आयरन वॉल का है, उसकी डिफेंस एबिलिटीज़ बढ़ाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते होंगे hulkbuster के ऊपर एक आर्मर अप चल रहा है और एक टाइमर चल रहा है। तो बेसिकली होता क्या है यार, पंद्रह सेकंड में एक आर्मर अप जो है hulkbuster गेन करेगा। अगर आप जो है नॉर्मल अटैक के मोड में है, यानी कि आप जायंट बस्टर मोड में है, तो मैक्सिमम दो स्टैक कर सकते हैं आप ये। और अगर आयरन वॉल यानी अपने डिफेंस में है तो वहाँ पे मैक्सिमम चार आर्मर अप आ सकते हैं। इनडेफिनेट आर्मर अप होते हैं, यानी कि टाइम लिमिट नहीं है इनमें आर्मर अप की कोई। दूसरी जो बड़ी चीज़ है वो ये है कि अब हर हैवी अटैक में हंड्रेड परसेंट चांस है अपोनेंट को शॉक देने का। तो आपको कोशिश करनी है कि जितने ज़्यादा शॉक आप दे सके अपोनेंट को उतने दीजिए। और अगर गलती से अपोनेंट का हिट आपको लग जाता है तो आपके ऊपर जो आर्मर अप है वो हट जाएगा और उस आर्मर अप के बदले अपोनेंट के ऊपर एक शॉक का डीबफ आ जाएगा। तो आपको अब कोशिश यही करनी है कि इन जो शॉक है अपोनेंट के ऊपर आप इनको स्टैक कर सकते हैं, और जितने ज़्यादा आप स्टैक करेंगे पर शॉक डीबफ आपके hulkbuster का अटैक इंक्रीज़ होगा। यानी कि आपको अभी यही कोशिश करनी है कि जितने ज़्यादा हो सके अपोनेंट अपोनेंट को शॉक के आप डीबफ देते रहिए। जो दूसरी जो बहुत बड़ी चीज़ है, जो थोड़ी यूनिक चीज़ हम कह सकते हैं इसको, वो ये है कि hulkbuster का स्पेशल वन और स्पेशल टू दोनों अब एक सेकंड के लिए जब आप इनको यूज़ करेंगे एक सेकंड के लिए अनब्लॉकेबल रहेंगे। और आपको कोशिश करनी है कि अपोनेंट के ब्लॉक में आप अपना स्पेशल अटैक मारें। जैसे कि यहाँ पे ये ब्लॉक कर रहा था तो मैंने अपना स्पेशल टू यूज़ कर लिया, तो यहाँ पे पावर बर्न, पावर लॉक और आर्मर ब्रेक तीन यहाँ पे चीज़ें हो गई हैं। ऐसे ही आपको कोशिश करनी है स्पेशल वन हो या स्पेशल टू हो, अगर आप ब्लॉक अपोनेंट का तोड़ेंगे यानी कि उसके ब्लॉक में अपना स्पेशल अटैक यूज़ करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा थोड़ा बेनिफिट यहाँ पे मिलेगा। देखिए अब मैं यहाँ पे कोशिश करता हूँ स्पेशल वन जो है वो ब्लॉक में यूज़ करने की। देखिए ये अनब्लॉकेबल हो जाता है, इसलिए आपको कोई दिक्कत नहीं है कि रुकेगा तो ये है नहीं। और जो ऑटो ब्लॉक वाले चैम्पियंस हैं उनके खिलाफ भी काफ़ी ये काम आएगा। तो यही कोशिश करनी है आपको, क्योंकि इसका एक्स्ट्रा बेनिफिट है। अगर आप अपोनेंट के ब्लॉक में अपना स्पेशल अटैक मारते हैं तो इसका बेनिफिट आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। देखिए यहाँ पे अगर मैं स्पेशल टू अपना नॉर्मल कॉम्बो के बीच में यूज़ करूँ तो यहाँ पे आर्मर ब्रेक है, पावर लॉक है, लेकिन पावर ड्रेन नहीं हुई यहाँ पे। लेकिन अगर मैं यही अपोनेंट के ब्लॉक में अपना स्पेशल टू यूज़ करता तो उसकी सारी पावर ड्रेन हो जाती। ऐसे ही स्पेशल वन की बात करें तो अगर मैं स्पेशल वन इसके ब्लॉक में कोशिश करते हैं एक बार और करने की, तो जितने भी हमारे ऊपर आर्मर अप हैं, जैसे दो आर्मर अप थे तो उनसे स्टन की ड्यूरेशन जो है बढ़ जाएगी। अगर मैं नॉर्मल कॉम्बो के बीच में इसका यूज़ करूँगा स्पेशल वन का, तो ये नॉर्मल जो टाइम है इसका वो शायद one point five zero second है, यानी कि डेढ़ सेकेंड के करीब स्टन की ड्यूरेशन है। लेकिन अगर मैं कॉम्बो के बीच में ना करके उसका ब्लॉक अपोनेंट का तोड़ता हूँ, यानी कि वो ब्लॉक करे हुए है तब अपना स्पेशल अटैक वन यूज़ करता हूँ, तो पर स्टैक आर्मर अप के जितने भी मेरे ऊपर स्टैक होंगे, अगर दो की बात करें तो हम यानी कि पर स्टैक 1.25 सेकेंड, अगर दो आर्मर अप की, की स्टैक की बात करें तो करीब करीब ढाई सेकेंड जो है हमारा स्टन की ड्यूरेशन जो है वो बढ़ जाएगी और उसमें हम उस अपोनेंट को हैवी अटैक कर करके शॉक के डीबफ दे सकते हैं, जिससे कि हमारा डैमेज जो है इंक्रीज़ होगा। तो उम्मीद करता हूँ थोड़ा डिफिकल्ट यहाँ पे नहीं हो रहा। आपको कोशिश ये करनी है कि अपोनेंट के ब्लॉक में अपना स्पेशल अटैक मारना है बस। अगर ईजी उसमें बताऊँ तो उससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, अगर आप नॉर्मल कॉम्बो में मारेंगे तो उससे आपको थोड़ा कम फ़ायदा होगा। तो special attack one, special attack two मैंने आपको बता दिया। स्पेशल अटैक थ्री की और बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ा यहाँ पे बता दूँ कि अगर जो ये आर्मर अप हैं इनका थोड़ा और भी बेनिफिट है, इससे थोड़ा आपका अपोनेंट की एबिलिटी एक्यूरेसी भी कम होती है, इससे आपकी रेजिस्टेंस भी बढ़ती है पॉइजन और ब्लीड के खिलाफ, तो इसका काफ़ी फ़ायदा है। लेकिन अगर आपका अपोनेंट कॉस्मिक है तो वहाँ पे जो ये एक्स्ट्रा बेनिफिट है आर्मर अप के वो आपको नहीं मिलेंगे, तो आपको इसका थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। कॉस्मिक अपोनेंट के खिलाफ hulkbuster को एज ए अटैकर ले जाने से थोड़ा आपको बचना पड़ेगा।
आ, तो गाइज़ अब बात कर लेते हैं स्पेशल थ्री की। hulkbuster का स्पेशल थ्री करता क्या है, बेसिकली एट्टी परसेंट एक तो चांस रहेगा अपोनेंट को शॉक डीबफ देने का, पर शॉक डीबफ उस अपोनेंट की हेल्थ भी थोड़ी डिक्रीज़ होगी, और साथ ही साथ चार पॉइंट पाँच सेकंड के लिए यानी कि करीब साढ़े चार सेकंड के लिए आपका hulkbuster जो है वो अनब्लॉकेबल हो जाएगा। तो बेसिकली यही सारी है, आपको कोशिश करनी है ज़्यादा से ज़्यादा शॉक देने की। अपोनेंट को जितने ज़्यादा शॉक डीबफ देंगे उतना ज़्यादा आपका अटैक इंक्रीज़ होगा। और आपको स्पेशल वन और स्पेशल टू कोशिश करनी है कि अपोनेंट के ब्लॉक में आप हिट करें, उससे आपको थोड़ा एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा। बाकी अगर आपका hulkbuster जो है वो अवेकन है यानी कि डुप्लीकेट है, तो अगर उसकी हेल्थ पंद्रह परसेंट से नीचे जाती है, जैसे कि आयरन मैन की जाती है, तो वो रीजनरेशन भी करेगा। मेरा hulkbuster जो है वो अवेकन नहीं था तो मैं आपको यहाँ पे शो नहीं कर पाया, लेकिन काफ़ी तगड़ी रीजनरेशन है। और अगर आपने डिफेंस में लगाया हुआ है तो प्लस फोर्टी फाइव परसेंट रीजनरेशन की पोटेंसी आपकी बढ़ जाती है, तो काफ़ी अच्छी रीजनरेशन है। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छा इसको बफ अप कर दिया है, पहले से तो काफ़ी बेहतर बना दिया गया है hulkbuster को। बाकी आपको कैसा लग रहा है आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, और कुछ आपको समझ में नहीं आया तो भी आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं, मैं जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगा आपको रिप्लाई करने की। तो जिसके पास भी hulkbuster है उसके साथ शेयर कर दीजिएगा वीडियो। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगली video में। Jai Hind.